दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे India के Highest stadium के बारे में, जो UT Ladakh में बन रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम लाते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपको पता होगा UT Ladakh में दो डिस्ट्रिक्ट है, एक है kargil और दूसरा है लेह। आज हम बात करेंगे India के Highest stadium के बारे में, जो लेह डिस्ट्रिक्ट में 11,000 फीट के ऊपर बन रहा है। 20 सितंबर 2020 को इस stadium का फाउंडेशन दिया था हमारे former sport minister Shri Kiren Rijiju ने, जो अभी लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर हैं। Stadium के ऊपर 10 करोड़ 50 लाख तक खर्चा किया जाएगा। ये stadium दो खेलों के लिए बनाया गया है, एक है football के लिए और दूसरा है एथलीट्स के लिए। Football ग्राउंड जो है एस्ट्रोटर्फ का बनाया गया है। एस्ट्रोटर्फ मीन्स यानी कि आर्टिफिशियल ग्रास हम कह सकते हैं। और एथलीट ट्रैक बनाया गया है जो कि सिंथेटिक से बनाया गया है। अगर हम इस stadium की कैपेसिटी की बात करें तो हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री Narendra Modi ji ने अपने इस साल की पहली मन की बात में कहा था, इस stadium में 30,000 लोग बैठने की कैपेसिटी है और इसके अलावा हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी बनाए जाएंगे जिसमें लगभग 10,000 बेड्स होंगे।
साथियों, आज मैं आपके साथ Ladakh की एक ऐसी जानकारी साझा करना चाहता हूं जिसके बारे में जानकर आपको जरूर गर्व होगा। Ladakh को जल्द ही एक शानदार ओपन सिंथेटिक ट्रैक और एस्ट्रो टर्फ football stadium की सौगात मिलने वाली है। यह stadium 10,000 फीट से अधिक की ऊंचाई पर बन रहा है और इसका निर्माण जल्द पूरा होने वाला है। Ladakh का यह सबसे बड़ा ओपन stadium होगा जहां 30,000 दर्शक एक साथ बैठ सकेंगे। Ladakh के इस आधुनिक football stadium में 8 लेन वाला एक सिंथेटिक ट्रैक भी होगा। इसके अलावा यहां 1000 बेड वाले एक हॉस्टल की सुविधा भी होगी।
Youth affair and sport commissioner secretary ने कहा है कि ट्रेनिंग सेशन और मैचेस इस ग्राउंड पे जल्द ही शुरू किए जाएंगे। ये stadium बनने के बाद लद्दाखी यूथ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा, खासकर उनके लिए जो स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखता होगा। इसके अलावा Ladakh में टूरिज्म भी बढ़ेंगे, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी थोड़ी बहुत मिलेगी। ये था Indian highest stadium के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।